सनातन धर्म के ज्योतिष शास्त्र के अनुसार मार्गशीर्ष मास के शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी के दिन pradosh vrat पड़ेगा, जो अंग्रेजी महीने 2023 का अंतिम pradosh vrat होगा। सुनिए local18 से खास बातचीत करते हुए उत्तराखंड के उधम सिंह नगर जिले के वरिष्ठ आचार्य पंडित अरुणेश मिश्रा क्या बोले। उधम सिंह नगर से वेद प्रकाश, local18 के लिए।